नमस्ते बच्चों हिंदी क्लास में आप सब लोगों का स्वागत है हब करते हैं कुछ वाम अप एक्सरसाइस बात में शुरू करेंगे हमारा आज का पाथ आप पहले दोनों हाथों को मिलाओ ऐसे नमस्कार मुद्रा में और धीरे से उपर उठाएए आपकी भुजाय जो है उन दोनों भुजाय आपके दोनों कानों को टच करनी चाहिए दस गिन्ने तक वहाँ पे रखिए हाथ एक दो तीन चार पांट छे सार आट नौ दस अब धीरे से नीचे आ जाएए आपको हाथ को नीचे लाते हुए आपके चस्ट के आगे धन्यवाद अब हम शुरू करते हैं हमारा हिंदी पाट तो चलिए बच्चों अब शुरू करते हैं हम मीरा के बारे में पाट जो दूसरा आपका मीरा बाई का है उन्होंने कुछ कविताय लिखी है भगवान कृष्ण के बारे में और पहले हम जान लेते हैं मीरा बाई के बारे में मीरा बाई का जन जोदपूर के चोकडी कुकडी गाउ में 1503 में हुआ माना जाता है 13 वर्ष की उम्र में मेवाड के महाराना के कुवर भोज राज से उनका विवा हुआ यहाँ पे जब बाल्या वस्ता में विवा होता था उम्र सिर्फ 13 या 15 वर्ष तबी उनकी विवा मनाया जाता था पिछले दिनों में पर अब वो रूस बदल चुका है आगे देखते हैं उनका उनका जीवन दुखों की चाया में ही बीता बाल्या वस्ता में ही मा का देहांद हो गया था विवा के कुछी साल बाद पहले पती फिर पिता और एक युद में युद के दौरान सासुर का भी देहांद हो गया यहा पर शरव और वर दिया गया वा शरव नहीं है उसे हम से करना आस pad है ससुरआईस सासुर का भी देहांद हो गया तो सबी लोगों को दूर हो जाने से जिंदगी या दिमाग पैसी चलती है अकेला का महसूस कैसा होता है इसी को यहां पे बताया गया है बच्चो बहुतिक जीवन से निराश मीरा ने घर परिवार त्याग दिया तो जब ओ निराश हो गई जीवन से और अकेलापन का महसूस होने लगा तो उसने क्या किया व्रुंदावन में डेरा डाल पूरी तर गिरिदार गोपाल क्रिश्न के प्रती समर्पित हो गई यानिकि ओ भगवान श्री क्रिश्न के ध्यान में हो गई मध्यकालीन भक्ति आन्धोलन की आधियात्मिका प्रेरणा ने जिन कवीं चैन्म दिया है उनमें मीराबाई का विविस्टBen है जो भी भक्त के बारे में भकती के बारे में विवरण देते हैं जो कोई भी गाना काया है ओर ये गीत लिखे है उनकी भकती में ऐसे रसधारा चिमाकती है कि हम उसमें खो जाएं, उस धारा में हम खो जाएं इनके बाद पूरे उत्तर भारत सहित गुजरात बीहार और बंगाल तक प्रचलित है मीरा हिंदी और गुजराती दोनों की कवित्री मानी जाती है गुजराती और हिंदी दोनों की मानी जाती है क्योंकि इनकी लिखावट दोनों भाशाओं में है जैसे हमने भाशा को जाना प्रांति के बारे में अलग-अलग भाशा होती है इसी तरह गुजरात में गुजराती और नार्ट इंडिया में ज्यादा तारह हिंदी ही बात की जाती है संत्रेदास की शिश्या मेरा की कुल साथ आठ गृतिया ही उपलप्ध है मेरा की भक्ती दाइन और माधुर्य भाव की है संत रैदास जो थे उनकी शिश्या मेरा उनकी शिश्य थी और उनकी कृतिया जो भी है ज्यादा उपलब्ध नहीं है उनमें सिर्फ आटिया साथ ही उपलब्ध है यानि कि मिली है बाकी कहा और बाकी क्या लिखी थी उन्होंने ये हमें पता नहीं है मीरा की भक्ती दाइनी और माधुर्य भाव की थी इन पर योग्यों, संतों और वैश्नों भक्तों का सम्मिलिक प्रभाव पड़ा था जब हम अकेलापन महसूस करते हैं हम समझते हैं कि हमारा कोई नहीं है तो हमारा सहारा वही बंदा है कौन बंदा है भगवान यहाँ पे भगवान श्री कृष्ट को मानते हुए मीरा ने अपने काविय रची है और तब वो अकेलापन महसूस कर रहे थी कि उनके साथी कैसे लोग थे उन्होंने साथी किन लोगों को बनाय थी उन्होंने योगियों संतों और भक्तों के सम्मिलित प्रभाव क्यों पड़ा क्योंकि उन्हों उन लोगों की संग मीरादी ने बनाई थी वही पंजाबी खड़ी बोली और पूर्वी के प्रयोग भी मिल जाती है यानि की जब मीराद सिर्फ हिंदी में या गुजराती में कविता नहीं लिखी है बनकी उन्होंने पंजाबी खड़ी बोली यानि की रफ लांगवेश लाइक वी उस तरह के रफ लांगवेश खड़ी बोली और पूर्वी के प्रयोग भी है पूर्वी यानि की उस दिशा के पुर्वी दिशा के जो भी स्थान है उन दिशाओं के भाशाओं भी संभिलित है अब हम कवीतरी के बारे में जान ली अब जाते हैं उनके पद जो दो पद दिये गए उनका विता में काव्यखाण में तो इसके बारे में पढ़ते हैं हरी आप हरो जनरी भीर, द्रोपतीरी लाज राखी आप बड़ायो चीर, भगतकारण रूप नरहरी धरयो आप शरीर, भूडतो गजराज राख्यो काटी कुंजर पीर, दासी मीरा लाल गिरिधर हरो महारी भीर इस कविता का ये अर्थ है, हरी हमारा भी गश्ट तुम हर लो, जैसे तुमने द्रोपती की लाज रख ली, बड़ायो चीर, यानि की उनकी कपडों को बड़ाते हुए उनका लाज रख ली, भगतकारण रूप नरहरी धरयो आप शरीर, अपने भगत के लिए आपने नरहरी क रूप धरन की आनरहरी यानि की आधा मनिश्ट की शरीर और आधा सिम्ह के शरीर जो उन्होंने धरा और प्रहलात को बचाये था, उसी तरह मेरे भी दुख हरो, किसी रूप में तो आकर हमारी मदद करो, हमारी गुरुपा, हमारे लिए गुरुपा करो, बुड़ तो गजर जब बुड़े हाथी ने मगर मच के मुँसे बचने की चाह तुमसे मांग की, तब तुमने उसे भी बचाया था, उसी तरह मैं दासी मीरा, लाल गिरिधर, तुम गिरिधर लाल हो, गिरी को उठाए, तुमें गिरिधर भी कहते हैं, कितने शक्तिशाली और बलवान और प्र गेम करते हो उसी तरह हमारे भी कष्ट हर लो हरी इस तरह मीरा भाई पहले पद में अपनी कष्ट हरने के लिए भगवान श्री विश्णु से हरी नाम का प्रार्टना करती है तो चलो बच्छो अब पढ़ते हैं हम दूसरी पद जो मीरा की है गिरिधारी लाल महने चाकर राखो जी चाकर रहस्यू बागल गास्यू नित उट दरसन पास्यू बंदा वनरी कुझ गली में गोवंद लीला गास्यू यानि की श्याम हाने चाकर राखो जी तुमारे यहां मुझे नौकरानी बनकर रख दो गिरिधारी लाल महने चाकर राखो जी तुमारे नौकरानी या भाग देखते वाली माली बनकर तुमारे बाग को देखलूंगी पुष्प और पौधे को देखबाल करूंगी और तुमारा नित्य दर्शन करूंगी बिंद्रावन्री कुंच गली में गोविंद लीला गास्यू ब्रंदावन की गली गली में मैं तुमारी लीला गाऊंगी चाकरी में दर्शन पास्यू सुमरन पास्यू खर्ची तुमारी काम या बाग की काम देखते देखते करते करते तुमारा दर्शन भी पाऊंगी और साथ साथ स्मरन भी कर पाऊंगी भाव भगती जागीरी पासियो तीनु बाता सरसी जब भी मेरा मन्चा है तुम आओगे तो मैं तुम्हारी दर्शन भी पाऊंगी और तीनो बातों का कुछ भी तुम बात करोंगे तुम्हारी बात भी मैं सुन लूँगी मोर मुक्ट पीतांबर सो है गलवेजनती माला विंदावन में धेन चरावे मोहनमुर्ली वाला तुम जब मोर मुकट पे लगा कर आओगे उसे भी मैं देख सकूंगी तीनो बात तो गलवेजनती माला तुम्हारी पीतांबर भी तुम्हे अच्छा लगता है इसे भी मैं तो मुझे बहुत खुशी होगी तुम्हारी गले की वैजन ती माला तुम्हारी पीतामबर जो कपड़े तुम पहने होते हो वो भी तुम्हें बहुत खुबसूरत दिखाती है सुन्दर लगते हो तुम्हें तुम्हें देखने की मेरा मन में तो बहुत सी चाह होती है तो कभ कभी मैं वहां तुम्हें आते हुए देखा करूंगी तुम्हारे सिमरन भी किया करूंगी बृंदावन में देन उचरावे मोहन मुर्ली वाला बृंदावन में तुम गाय चराने भी आते हो और आप मुर्ली भी बजाते हो उचा उच महल बनावे बिच बिच राख्यू बारी उची उची महल बनाये हो वहाँ पे मैं गुजर लूँगी और बारी बारी तुम्हें देखती रहूंगी और वहाँ पे तुम मुझे काम दे दो ऐसे बिंती कर ही है बगवान कृष्ण से मेरा बाइ की उसे नौकेरी में सावरियारा धर्षन पासि बहर खुम्भी साडी तुम जैसे पीता मरी पैंते हो वसी तरह मैं भी कुसम भी साड़ी यानि की जैसे औरेंज कलर साड़ी होती है और ये सूर्योदय में जो रंग निकलता है आकाश में उस तरह रंग की साड़ी पहनूगी ये रंग जो है कुछ चीजों की प्रकट करता है हर लाल या कुसम भी हो ये प्यार की प्रतीक होती है जैसे हमारे द किसी प्रिंसिपल का प्रतीक होता है जो बताता है हरा रंग प्रोस्परिटी के बारे में बोलता है और केसरिया रंग बोलता है एकॉनमी के बारे में और सफेद रंग बोलता है हमारे शांती समाधान के बारे में वैसे ही मैं भी तुम तो पीतांबर पहने आओगे तो मैं भी कुसुंबी रंग की साड़ी पहन कर यानि कि मैं तुम्हारे लिए प्यार का गीत गाऊंगी कुसुंबी साड़ी पहन कर तुम्हारा दर्शन भी करूंगी आधी रात प्रभू दर्शन दीजियो जमना नगिरे जमना नजीरे तीरा यानि कि आधी रात को तो अधीर से मैं कभी धीरजनाख होंगी, मैं बहुत प्रेम करूंगी, जो भी मुझसे प्यार से बात करेगा, या मैं जिन्दगी से जो बिशड़ चुके हैं, उनका याद नहीं, पर आपकी याद में खुशी से रहूंगी, तो कहती है कि मुझे जमना किनारे आप दर्शन देंगे, तो मैं धीरजनाख होंगी, या बच्चों, अब हम जानते है, मीरा बाई के बारे में, अब तक तो हमने किताब में पढ़ा है, अब इसमें संक्षिप्ट में, यानि कि शॉर्ट फॉर्म में जान लेते, मीरा बाई के वो कप से कप तक जीवित है, और उनका जैन्म का पुआता, और उनके बारे में ये है, क्रिश्न भक्ति और श्रधा से भड़ी रचना के लिए, आज भी मीरा का नाम आदर से लिया जाता है, तो आपने सुनाई होगा ये गाना, तेरा वर्ष की उम्र में महाराना सांगा के पुत्र भोजराज से विवा, बजबन में मा का देहान, तवी हवाओ के पस्चात, कुछी साल में, पहले पिता, पती, फिर युद के दोरान, सासुर का भी देहान, ऐसे बहुतिक जीवन से निराश हुई मीरा पूरी तरह किरिदर गोपाल कृष्ण के प्रती समर्पिस हो जाती है, और कृष्ण के भक्ती के गीत गाने लगती है, और उसके प्रेम में हो जाती है, मीरा बाई के गीतों में संगटन के संगटन मीरा बाई की पदावली नामक ग्रंथ में लिखा गया है किया गया है तो इनका जो भी पदावली है और उन्होंने कोई जो कोई भी गीत लिखे इस ग्रंथ में लिखा गया को बुरा लगने लगता है और उन्होंने कई बार उसे विश्च देकर मारने की कोशिश करते हैं फिर भी वो भक्ति कृष्णा से भक्ति करना नहीं छोड़ती और इनकी रचनाय कुछ उपलब्ध है ग्रंतों की रूप में कोई किसी ने संकलन किया है यानि कि कलेक्ट करके र गोविंद टीका राग गोविंद राग सूरट के बाद अब बाद में एक बार शब्दा भी जान लेते हैं कुछ शब्दा थ्यापे ऐसे हैं बीर यानि कि कष्ट पीडा बढायों चीर साडी को बढाया धरयों धारन किया रूप लिया सरोर शरीर दे बूड थो डूपता हुआ गजराज हाती कुझर को भी यहा हाती ही कहते हैं पीर वृद मारी हमारी चाकर नौकरी सुमरन ध्यान स्मारन तो अब धन्यवाद बच्चों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में